नमस्कार रागिरी में आपका स्वागत है धुरुपद भारतिय शास्त्रिय संगीत की सबसे प्राचीन शैली है यानि धुरुपद जहां पर है भारतिय शास्त्रिय संगीत की जड़ें जहां से फैलती है शास्त्रिय संगीत की खुश्बू और आज हम खुशनसीब हैं कि हमा दिगज कलाकार उदे भवालकर जी नमस्कार मैं रागगीरी के समस्त शोताओं को नमस्कार करता हूँ और शिवेंद्र जी का आभार वेक्तर करता हूँ कि उन्होंने मुझे अपने इस कारिकरम में आमंतरित किया बहुत धन्यवाद उदे जी रागगीरी के लिए हम जब भी इंटरिव्यू करते हैं कलाकारों से तो हमारी गुजारिश यही होती है कि इंटरिव्यू की एक अच्छी शुरुवात हो इसके लिए किसी भक्ती रचना से शुरुवात की जाए तो आपसे भी गुजारिश करेंगे तो आपसे ठिस्टाइ संने में जद्दो आपसे रचना से शुरुण थि मुजारिश की बाभपसे लिए पस साथरुण दरिनार्ण्ना ay रiam slेँ रेना, आर रेना, आर नृपरा औरीना, जय सरस्वति भवानी भारती मंगल भूति गुनदानी जय सरस्वति भवानी जय सरस्वति भवानी जननी शारदा महारानी जननी शारदा महारानी विणाधारणी विणाधारणी शुदबुददानी जय सरस्वति भवानी जय सरस्वति भवानी भारती मंगल भारती मंगल भूति गुनदानी जय सरस्वति भवानी जय सरस्वति भवानी अचा उदे जी अगर हम बच्पन से सिलसलेवार तरीके से शुरू करें तो आप तो अपनी बेहन के साथ जाते थे सीखने और सीखते भी थे ख्याल गायकी तो ख्याल गायकी से धुपद यानि एक कठिन चीज से और ज़ादा कठिन चीज की तरफ किस तरह से आपके कदम बढ़े उसके बारे में बताईए हाँ, ऐसा हुआ कि मैं बचपन में उज्जेंद मध्यप्रदेश में शास की माधव संगीत महविध्याले में में महा सिखने जाता था महा मेरी दीदी भी सिखती थी, मेरी शुरूआत की तालिग मेरी बड़ी बहन दीदी सी भी इस सब्सके भी चाथ था मैं संगीत स्कूल में भी जाता था शामको और सुबह मेरा रेगिलर स्कूल होता था और उस समय ऐसा बस गाना सीखना है कौन्सी विधा सीखना है किस से सीखना ऐसा कुछ मन में नहीं था, ऐसा कोई विचार नहीं था ऐसे कोई संभावनाए नहीं थी आसपास हमारे घर में कोई ऐसा वातावरण भी रही था कि एल्पे रेकॉर्ड सुन रहे है या कुछ कैसेट सुनी जा रही है या ऐसा कुछ ज्यादा नहीं था महुद और यह नाइंटीनेटीवन की बात है कि मैं अपने परडोसी किया गया था एक अकबार एक्सचेंज करने के लिए तो उनके जो अकबार था उसके अंदर मैंने एक अड़राइजमेंट पड़ा कि भोपाल में मध्यप्रदेश रासन संस्कृति विभाग जो यह दुरलब होती जा रह इत्यादी जो कलाई थी यह कब लोग कर रहे थे क्योंकि पिछले सो डेड़ सो साल से हमारे यहां खयाल गाए कि सितार तबला हर्मोनियम यह लोकप्री हुए और लोग धीरे धीरे इन पूरानी चीजों को भूलते जा रहे थे तो उनको वापिस उनका समवर्दन हो लोग स लोग जाने इसलिए वह एक एक कारेकरम मध्यपळेश्षान संदे बनाया था तो मैंने उसमें पढ़ा था दृपत का था तो मैंने बहुत ही कोई करते हुए नहीं न करते हो इसके बारे में सोचा और अपने मम्भी पापा से पूछा कि मैं इसके लिए आवेदिन करूँ ह तो उन्हेंने कहा जरूर करो, अभी मैंने मेरे जो गुरुजी थे उर्जेन में उनसे पूचा जिनसे मैं सीख रहा था, उनसे पूचा थो उन्हें कहा जरूर सीखो, ये डागर परिवार जो है दुरुपत का बहुत बड़ा विद्वान परिवार है और तुम्हें अच्छा दुरूपत सीखने को मिलेगा और शायद वो ये भी सोच रहे थे कि मैं भोपाल में दुरूपत सीखने के बाद वापिस उच्जे ना जाऊंगा और उनसे मैं ख्याल गाए कि सीखते रहूंगा पर ऐसा कुछ हुआ नहीं मतलब जो भी सायोग था तो मैंने 1981 में दुरूपत के इंदर के लिए आवे नन्द मैंने भरा मेरा उसमें सेलेक्शन हो गया और फिर उस्ताद के पास में सीखने लगा तो ऐसा कुछ मन में विचार नहीं था कि मैं पहले ख्याल सिख रहा हूं और बार में दुरूपत सिख रहा हूं हां लोगों ने जरूर मुझे बहुत इसको जिसको में मिलता था वो यह कह ता था रे दुरूपत क्यों सिख रहे हो यह कोई गाता नहीं है और इसका क्या तुछ फरक नहीं पड़ा, क्यूंकि मैं जानता हूँ कि कोई भी विधा, बहुत बड़ी होती है, व्यक्ती पंपड़ता है उसके लिए, और हमारहती संस्कृति में कलावह हो, कोई भी उसका एक फॉरम हो वह बहुत बढ़ा होता है, बहुत समगर होता है, तो अधुरूपر तो हमारे राकसंगीत की जन्नी है, इसके अंदर अलाप और विस्तार के लिए और संभावनाओं के लिए बहुत बड़ी जगे है यह तो यहसा है फिर मैंने उस्ताद के पास आकर मैंने महां गुरुशिश्य परंपरा से वहां 81 से 85 तक वहां बोपाल में सिखा फिर 86 में मेरी इच्छा थी और उनसे सिखने के लिए तो फिर मुझे नैशनल स्कॉलर्शिप मिली, फिर मैं बंबई आ गया, बंबई में भी अपने गुरु के घर में रहा, तो ऐसे भोपाल और बंबई दोनों मिला कर मैं कई 12-13 वर्स अपने गुरु के घर में रहा और यह मेरा बहुत आपके छोटे उस्ताद और आपके बड़े उस्ताद यानि धुपत शैली के दो महान कलाकारों के बारे में जानने का और समझने का, तो हमारे जो रागगिली के सब्स्क्राइबर्स हैं, उनको अपने छोटे गुरु, अपने छोटे उस्ताद और अपने बड़े उस्ताद यानि उस्ताद फरीदु दिन डागर और उस्ताद मोयतु दिन डागर के बारे में जरूर बताईए मेरे दोनों उस्ताद जिनको बड़े उस्ताद और छोटे उस्ताद भी कहते हैं वो केवल दो बड़े भाई थे, एक बड़े भाई और एक छोटे भाई, इसलिए बड़े और छोटे कहा जाता है उनको और दोनों भाईयों का जो एक विद्या देने का उनका जो सुभाव था, वो बहुत ही विलक्षणी है था मतलब ऐसे ग्यान का भंडार है कि वो आपको देते चले जा रहे हैं, आप उठाओ, उसमें से कितना उठा सकते हैं, कितना कर सकते हैं और दोनों भाईयों बहुत एक जैसे लगे, मतलब कि एक ही लगे इतने साल में उनके घर मे रहा क्योंकि मेरे दोनों गुरू थे और मेरे लिए मन में दोनों के प्रति समान भाव, समान प्रेम, समान शर्थ था तो इसलिए मुझे वो दोनों दो होते हुए हमेशा एक लगते हैं पर एक बात है कि दोनों से मुझे बहुत बराबरी का सीखनी को मिला केवल फरक यह होता था कि बड़े उस्तार जो थे, जो वीना बजाती थे वो राग को एक बड़े सिलसिले से या उसको एक अच्छे पष्ट रूप से समझा देते थे कि यह राग ऐसा है, यह राग ऐसा है तो जिसमें कहते हैं कि एक प्रेडिक्टिबिलिटी, एक निश्चित उसको करना कि यह राग ऐसा है फिर उसके आसपास के राग भी समझा лай काफी मीन्ड वाला उनका जो एक गानी का तरीका था मीन्ड और ऐसे जाकर ऐसे आना एक बड़ी लहक उसके अंदर गानी के अंदर वो मीन्ड का प्रयोग बहुत बड़ी उस्ताद के सिखाने में होता था और छोटे उस्ताद के गाने में और सिखाने में एक स्वर पे ठहराओ कि स्वर पे रुको और स्वर को एक अंदर तक जाकने की कोशिश करो कि स्वर क्या है और स्वर कितना सुक्ष्म हो सकता है और कितना सुन्दर हो सकता है और उसके अंदर से जब आप रुकते हैं स्वर के उपर तो आपको आपकी मनस्थिती के अनुसार भी और उसके उपर आप जब काम करते हैं तो आपको पता चलता है कि स्वर कितना गहरा है और उसमें कितनी बारीक बारीक जगे हैं कि स्वर अपना स्थान बदलता है तो ये सब ग्यान जो है वो छोड़े उस्तार से प्राप्त में एक अन्प्रेडिक्टillah भी चाहिए的 जो उतनी ही महत्वपूर्ण ही जुतनी प्रेडिक्टै ज़रुरी ही उतना अन्प्रेडिक्टैबिलिटी या सरफ्राइज एलिमेंट जिसको कहते है ये भी बहुत ज़रुरी होता है कि अब क्या होने वाला है एक आश्चरी हमेशा एक रहना चाहिए कि अब क्या होगा तो ये जो स्थिती है और रियाज करवाने का माददा और जोड जाला में जो एक अध्भुत कटिंग करते थे वो अक्षरों के साथ और ये जो उनकी खासियत थी गमक की खासियत थी उनकी तो ये सब और अक्षरों को बड़े स्पष्टरूप से वो कहते थे जो आर अनरी नानूंतर अरन तो ये दो दोनों गुरुओं की अपनी अपनी खासियत अपनी जगे पर मेरे लिए बहुत मूल्यवान और एक मैं अपने आपको बहुत सौभागिशाली मानता हूं कि मुझे ऐसे दो अद्भुत विलक्षडी गुरुओं का सानिध्य प्राप्त हुआ ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताएं इस वीडियो के कॉमेंट बॉक्स में जाएं और अपनी राए रखें इसके अलावा रागगिरी को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो लेकर आएंगे आपके पास जानकारी यानि नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा आप वक्त हो तो तुरन देखें नहीं तो बाद में भी इस वीडियो को देख सकते हैं हम आपको बता दें कि रागगिरी भारतिय शास्त्रिय संगीत के बारे में जागरुकता पहलाने का एक मंच है जो एक रेजिस्टर्ड ट्रस्ट है और 2014 से हम छोटे बच्चों के लिए खासतोर पर ये मुहीम चला रहे हैं जिसका टाइटिल है सुनेंगे तभी तो सीखेंगे